देखे कोशन दिया हुआ है यदि पैट्रोल के भाव में पहले दिन 20% की विरद्धी हुई और दूसरे दिन 20% की कमी हुई तो पैट्रोल के वरत्मान भाव में विरद्धी हुई या कमी देखे इस कोशन को सोल्व करते हैं सबसे पहले देखते हैं 20% कितना होता है एक बटे 5 पांच होता है ठीक है कि दिखपटे 5 होता यानिके 5 पे 1 की व्रद्धि हुई रटोल के वरत्मान भाव थे 5 पांच से वए 6 पहले दिन कीके दूसरे दिन 20 प्रेतिसत की कम्ही हुई यानि के 20% की कमी हुई तो 5 से पेट्रोल के वरत्मान भाव हो गए 4 तो अभी पूछ रहा है वरत्मान भाव में विरद्धी हुई या कमी तो यह पेट्रोल के जो इस साइड वाले भाव हैं यह विरद्धी और कमी से पहले और यह विरद्धी और कमी के बाद तो इन दोनों को अपस में mltiply करेंगे 5 को 5 से गुणा करेंगे तो 25 हो जाएगा और 6 को 4 से मल्लिप्लाक करेंगे तो 24 हो जाएगा यानि कि वरत्मान भाव 25 है कमी और विरद्धी के बाद उसके वरत्मान भाव वा 24 एक की कमी होई 25 पर एक की कमी होई तो 100 पे कितने की कमी होगी जिसको 4 से गुना करेंगे तो 100 हो जाएगा ठीक है इस साइट पे भी एक को 4 से गुना करेंगे तो 4 हो जाएगा यानि कि टोटल वर्तमान भाव में 4 पिरतिसत की कमी होई